हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका आपके अपने YouTube channel create wealth with Atul में। मैं हूं आपका दोस्त अतुल गोयल। आज हम फिर से बात करेंगे Tata Motors की। Tata Motors जो कि अच्छे मोमेंटम में नज़र आ रहा है और अच्छी वेल्थ क्रिएट करके दे सकता है, क्या लेवल तक जा सकता है और कितना डाउन साइड ये आ सकता है उसके ऊपर बात करेंगे। सबसे पहले देखिए वीकली चार्ट हमने लगा रखा है और इसके ऊपर जो है लॉन्ग टर्म के टारगेट्स हमें क्या दिखाई देते हैं उसके ऊपर बात करेंगे। कुछ ट्रेंड लाइन्स हमने ड्रॉ की हैं, आप देखेंगे सबसे ऊपर की जो ट्रेंड लाइन है काफ़ी इंपॉर्टेंट है और यहीं पर जो है स्टॉक ने रेजिस्टेंस फेस किया था यहाँ पर और यहाँ पर भी रेजिस्टेंस फेस करता हुआ नजर आया। मतलब कि इस ट्रेंड लाइन को अभी ये ब्रेक नहीं कर पा रहा है, काफ़ी स्ट्रॉन्ग ट्रेंड लाइन है। उसके बाद देखिए ये जो ट्रेंड लाइन है सेकंड वाली, इसके ऊपर जो है स्टॉक ने काफ़ी बार सपोर्ट भी लिया है और रेजिस्टेंस भी फेस किया है। तो इसको आप क्लियरली देखिए, ये जो ट्रेंड लाइन है यहाँ पर देखिए काफ़ी बार इसने रेजिस्टेंस फेस किया और उसके बाद स्टॉक जो है नीचे जाता हुआ नजर आया। अब जो है यहाँ पर देखेंगे तो काफ़ी बार जो वीकली कैंडल्स हैं इसके ऊपर बनती हुई नजर आई, तो काफ़ी इंपॉर्टेंट है सपोर्ट और रेजिस्टेंस के पॉइंट ऑफ व्यू से। थर्ड चार्ट ट्रेंड लाइन्स को आप देखेंगे तो यहाँ पर भी आप देखेंगे काफ़ी अच्छा जो सपोर्ट इसने लिया था इस लेवल के ऊपर और अगेन रेजिस्टेंस भी फेस किया था, इसको ब्रेक नहीं कर पाता। जब इसको इसने ब्रेक किया यहाँ पर तो आप देखेंगे अच्छा मोमेंटम गया और सेकंड लाइन तक ये पहुंचता हुआ नजर आया। सेकंड लाइन पर यहाँ पर भी रेजिस्टेंस फेस कर रहा था, अगेन रेजिस्टेंस काफ़ी फेस किया, अगेन जो है स्टॉक नीचे आया और इसी ट्रेंड लाइन के ऊपर सपोर्ट लिया। जब इसे ब्रेक किया तो नीचे वाली जो ट्रेंड लाइन थी उसके ऊपर ही सपोर्ट लिया। तो इस चार ट्रेंड लाइन्स जो है आपको हमेशा ड्रॉ करके रखनी है अगर Tata Motors में आप चल रहे हैं तो। ये चार ट्रेंड लाइन्स जो है, सबसे पहला लास्ट सपोर्ट ये है, उसके ऊपर यहाँ पर, और तीसरा ये और चौथा ये। तो इन लेवल्स के ऊपर नजर रखिए। अभी जो हुआ है रिसेंट के अंदर आप देखेंगे इस ट्रेंड लाइन को इसने ब्रेक किया था, बट इस ट्रेंड लाइन के आसपास ही ये घूमता हुआ नजर आया और अब जो है सेकंड ट्रेंड लाइन के ऊपर चलता हुआ नजर आ रहा है। थर्ड ट्रेंड लाइन को ये टच करता हुआ नजर आएगा, जो कि टारगेट बनते हैं कम से कम 504 505 के आसपास। इसके बाद देखिए इस ट्रेंड लाइन को जब ये हो सकता है कंसोलिडेट करे या कुछ टाइम यहाँ पर निकाले, उसके बाद अगर इस ट्रेंड लाइन को भी ब्रेक कर देता है तो इसके बाद जो ट्रेंड लाइन आती है इसका नंबर आता है, यहाँ टारगेट निकल कर आते हैं लगभग छः सौ रुपये के आसपास के। तो उसके बीच में आप देखेंगे एक ट्रेंड लाइन और मैंने ड्रॉ कर रखी है जो कि लॉन्ग टर्म की ट्रेंड लाइन है और ये ट्रेंड लाइन भी आपने पहले भी देखी होंगी मेरे चार्ट्स के अंदर। तो आप देखेंगे यहाँ पर जो है स्टॉक ने रेजिस्टेंस फेस किया था, अगेन यहाँ पर रेजिस्टेंस फेस किया, तो यहाँ पर हो सकता है कुछ टाइम के लिए रेजिस्टेंस फेस करे, बट इसके टारगेट्स जो है 600 से ऊपर के निकल कर आते हैं। कोई भी डाउन साइड इसके अंदर आपको मिलती है तो आप इसको अकोमुलेट कीजिए। वीकली चार्ट के ऊपर देखेंगे तो अभी आरएसआई जो है 52 के आसपास का है। जब भी इसने 60 के आरएसआई को ब्रेक किया है, आप देख सकते हैं यहाँ पर ऑलमोस्ट 60 का आरएसआई इसने ब्रेक किया था, उसके बाद चार्ट के अंदर अच्छा मोमेंटम दिखाई दिया था। अभी 52.62 के आसपास है, अगर यहाँ पर 60 को ब्रेक कर देता है तो आपको ये स्टॉक जो है बिल्कुल ऊपर जाता हुआ नजर आएगा। तो इस टाइप के आपको आरएसआई के ऊपर भी नजर रखनी है और इन ट्रेंड लाइंस के ऊपर भी नजर रखनी है। ये काफी इंपॉर्टेंट ट्रेंड लाइंस है और आने वाले टाइम में काफी अच्छा पैसा बना के दे सकती हैं। अगर मंथली चार्ट के ऊपर भी देखें स्ट्रक्चर किस टाइप का है तो आप देखेंगे 63.59 का आरएसआई है, यानी अभी भी इसके अंदर स्ट्रेंथ है और ऊपर जाने का काफी दमखम ये स्टॉक जो है रखता है। डेली आरएसआई के ऊपर आप देखेंगे, डेली चार्ट के ऊपर आप देखेंगे इस टाइप से स्टॉक जो है बिहेव करता हुआ आपको नजर आएगा और आप क्लियरली देख सकते हैं इस ट्रेंड लाइन के ऊपर जो है स्टॉक अभी बना हुआ है और इस ट्रेंड लाइन को ये जो है टच कर सकता है। तो आपको जो पहला जो टारगेट निकल कर आता है, अगर लो साइड के अंदर अगर स्टॉक आता है तो इस लाइन को ये टच कर सकता है और ये गोल्डन अपॉर्चुनिटी होगी इस स्टॉक को उठाने की अगर कोई भी प्रेशर के अंदर आपको मिलता है ये, क्योंकि इस लाइन को टच करता हुआ नजर आएगा, 505 के आसपास लेवल तक पहुंचता हुआ नजर आ सकता है। इसको ब्रेक करेगा तो इस लेवल को भी टच करेगा। तो होल्ड कीजिए, लोअर लेवल पे अकोमुलेट कीजिए, अच्छा रिस्क रिवार्ड रेशियो बनता है, डाउन साइड काफ़ी लिमिटेड है, अप साइड काफ़ी अच्छी बनती है, अच्छे रिटर्न ये बना के दे सकता है। थैंक यू, धन्यवाद।